नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हम नई Audiobook summary channel ले ऑडियो बुक लेके आए हैं Audiobook summary channel पे। आज जिस बुक की बात करेंगे हम, उसका नाम है Activate Your brain. अपने दिमाग को पावरफुल बनाने का तरीका। Activate Your brain book हमें बताती है कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है और कैसे हम इस पर काबू पा सकते हैं। बहुत सारी साइंटिफिक स्टडीज़ और रिसर्च की मदद से यह हमें बताती है कि कैसे हम अपने दिमाग की ताकत को बढ़ाकर उसे अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं और सफलता हासिल कर सकते हैं। ये बुक किसके लिए है? ये बुक उन लोगों को पढ़नी चाहिए जो अपने दिमाग के काम करने के तरीके के बारे में जानना चाहते हैं, वे जो एक अच्छे रिश्ते की शुरुआत करना चाहते हैं, वे जो अपने दिमाग की सेहत का ख्याल रखना चाहते हैं। लेखक स्कॉट जी हेलफोर्ड एक लेखक और एक स्पीकर है। उन्होंने अपने काम के लिए एमी अवार्ड जीता है। स्कॉट अपने दिमाग के व्यवहार को समझने के काम के लिए जाने जाते हैं। उनका यही ज्ञान उनके प्रोग्राम को कामयाबी की तरफ लेकर जा रहा है। अपने दिमाग को पावरफुल बनाने का तरीका है। दिमाग शरीर का एक अहम हिस्सा है। हम रोज़ जो भी काम करते हैं उसमें दिमाग का बहुत बड़ा भाग होता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उसके काम, इसके काम और करने के तरीके के बारे में जानें और उस जानकारी की मदद से अपने दिमाग का ख्याल रखें। ये किताब हमें बताती है कि हमारा दिमाग किन किन भागों में बटा हुआ है और उन भागों का क्या काम है। इस किताब की मदद से हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने रिश्ते मजबूत बना सकते हैं और अंत में हम देखेंगे कि कौन-कौन से तरीके से हम अपने दिमाग को सेहतमंद और बीमारियों से दूर रख सकते हैं, जिससे दिमाग हमेशा साथ लंबे समय तक दे सके। इसको सुनने के बाद आप सीखेंगे कि वो क्या है जो हमें जानवरों से अलग बनाता है, इच्छा शक्ति कैसे है, आपको सफलता दिलाने में आपकी मदद कर सकती है, नींद और आराम क्यों आपके दिमाग के लिए ज़रूरी है। हमारा दिमाग तीन हिस्सों में बटा हुआ। पिछले बीस सालों में हमने जो जानकारी हासिल की है उससे हमें यह पता चला है कि हमारे दिमाग को तीन भागों में बांटा जा सकता है, जिसमें से दो भाग चिंपैंजी से मिलते हैं और एक भाग है हमें उनसे अलग करता है। आइए दे, देखें कि ये तीन भाग कौन से, इनका क्या काम है। रेप्टिलियन ब्रेन, यह हमारे दिमाग का वह हिस्सा है जिसे हम काबू नहीं कर सकते। ये हमारे दिमाग हमारे दिमाग के शरीर की ज़रूरतों के हिसाब से काम करता है। जैसे जब आपके शरीर में एनर्जी की कमी होने लगती है तब आपको भूख लगने लगती है। भूख का एहसास दिलाने का काम दिमाग का है जिसे हम काबू नहीं कर सकते। अगर आप चाहें कि खाना खाने के तुरंत बाद आपको फिर भूख लग जाए तो आप ऐसा नहीं कर सकते। मेमेलियन ब्रेन, दिमाग का यह हिस्सा हमारे आसपास मौजूद खतरे को भांपने का काम करता है। दिमाग के इसी हिस्से की वजह से हम भावनाओं को महसूस कर पाते हैं। डर, गुस्सा, खुशी, दुख जैसी दूसरी भावना पैदा करने का काम दिमाग के इस हिस्से का होता है।
ह्यूमन ब्रेन, दिमाग का यही हिस्सा हमें जानवरों, दूसरे जानवरों से अलग बनाता है। इस हिस्से का काम होता है सूझबूझ से काम लेना, भावनाओं पर काबू पाना और अपने आसपास की चीज़ों को समझना। मैमेलियन ब्रेन और ह्यूमन ब्रेन एक साथ काम करते हैं। मैमेलियन ब्रेन हमारे अंदर भावनाएँ पैदा करता है और ह्यूमन ब्रेन समय और हालात के हिसाब से उसे काबू करता है। मान लीजिए कि आप किसी मीटिंग में हो और अचानक आपको एक पुराना चुटकुला याद आ गया। आप ज़ोर से हंसने ही वाले थे कि आपको याद आ गया कि आप मीटिंग में हैं। यहाँ पर याद दिलाने का काम ह्यूमन ब्रेन ने किया था। हमारे दिमाग के केमिकल हमें काबू करते हैं, लेकिन हम भी उन्हें काबू कर सकते हैं। क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि आपने जोश में आकर फैसला किया हो और जब अब से आप रोज़ जिम जाएँगे, लेकिन दो दिन के बाद आपका जिम जाने का मन ही नहीं करने लगा हो? हमारे दिमाग में मौजूद केमिकल्स की वजह से ऐसा होता है। आइए देखें कि ये केमिकल्स कौन कौन से हैं और इनका क्या काम है। दिमाग के कुछ केमिकल हमें खुशी महसूस करने में मदद करते हैं। डोपामाइन हमें आराम दिलाता है और नोरेपिनेफ्राइन न्यूरोपिनेफ्राइन हमारा किसी काम में इंटरेस्ट पैदा करवाता है और ऑक्सीटोसिन हमें दूसरों पर भरोसा कर उससे रिश्ता बनाने में मदद करता है। एड्रीनलिन और कार्टिसोल नाम के केमिकल हमें आसपास के खतरों को भांप कर उनसे बचने का सामना करने में मदद करते हैं। इन्हीं केमिकल की वजह से हम आज तक ज़िंदा हैं और जंगलों से निकलकर शहरों तक आ सकते हैं। लेकिन रोज़ के काम के तनाव और काम ना करने के नतीजों के लेकिन रोज़ के काम के तनाव और काम ना करने के नतीजों की ओर से ये केमिकल हमेशा हमारे अंदर बनते रहते हैं, जिसकी वजह से कैंसर और डायबिटीज़ का खतरा हो जाता है। इस तरह से ये केमिकल्स हमें मज काबू करते हैं, लेकिन अच्छी खबर ये कि हम इन केमिकल्स पर काबू पा सकते हैं। अगर आपका कोई काम करने का मन नहीं करता तो आप उस काम से होने वाले फ़ायदे के बारे में सोचकर अपना मन उस काम पर लगा सकते हैं। जब आप बिस्तर छोड़कर जिम जाकर मेहनत करने के बारे में सोचते हैं तो आपका जाने का बन नहीं, मन नहीं करता, लेकिन अगर आप ये सोचें कि जिम जाने से आपका सेहतमंद रहेंगे तो आपका मन जिम जाने का करेगा। हर काम के फ़ायदे को देखने पर आपका दिमाग तनाव वाले हार्मोन कम बनाएगा, जिसकी वजह से डोपामाइन, नोरोपिनेफ्राइन और ऑक्सीटोसिन का बनना बढ़ जाएगा और आपका काम करने का मन करेगा। आप खुद पर काबू पाकर और हर हालात के लिए तैयार होकर अपनी खुशी को बढ़ा सकते हैं। अगर आप खुद पर काबू नहीं पा सकते हो तो आप खुशी नहीं रह सकते। ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते ही रहते हैं। ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उनका सामना करें। इसलिए आप सबसे पहले अपने आप की ज़िम्मेदारी लेना सीखें। अक्सर लोग अपने हालात के लिए दूसरों को दोष देते हैं। आपने लोगों को अक्सर कहते हुए सुना होगा कि सरकार अपना काम ठीक से नहीं कर रही, कंपनी मुझे प्रमोशन नहीं दे रही, लेकिन ऐसे लोग अपने काम को छोड़कर सभी को बदलने की कोशिश करते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले खुद को बदले और अपनी खुद ज़िम्मेदारी खुद ले। ज़्यादातर लोग हमेशा सिर में जीते हैं। उनकी हालात उस मुर्गे की तरह होती है जिसके ऊपर हमेशा आसमान गिरता रहता है। उनके साथ ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपना आप को पूरी तरह से तैयार नहीं करते। अगर आप कोई काम करने जा रहे हो और आपको डर लग रहा है कि आपसे कुछ गलतियाँ हो जाएगी तो आप अपने आप को हर बुरे हालात के लिए तैयार कीजिए। आप उन गलतियों की एक लिस्ट बनाइए और हर गलती को सुलझाने का एक तरीका ढूंढ लीजिए। अपने आप को पूरी तरह से तैयार करके आप अपना आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं और अपने डर को कम कर सकते हैं और इससे आपके अंदर डोपामाइन की मात्रा बढ़ेगी और आप खुश रह सकेंगे। अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए आपके पास एक मजबूत इच्छा शक्ति होनी चाहिए। उन्नीस सौ सत्तर में वाल्टर मिशेल ने अपने बच्चों पर मार्शमेलो स्टडी की। इस स्टडी में उन्होंने बच्चों से कहा कि अगर वे अपने टेबल पर रखे गए मार्शमेलो को खाने से खुद को आधे घंटे रोक सके तो उन्हें दो मार्शमेलो खाने को दिए जाएंगे। जिन बच्चों ने खुद पर काबू पा लिया वे आगे चलकर सफल हुए। इस आसान सी स्टडी से ये बात साफ है कि अगर आपकी इच्छा शक्ति मजबूत है तो आप एक दिन सफलता ज़रूर पाया प्राप्त करेंगे। सफलता पाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मन पर काबू पाकर उसे सही जगह पर लगाना होगा। हमें अपने दिमाग को एक जगह पर फोकस करना सीखना होगा। अगर आप सोचते हैं कि आप दो काम एक साथ कर लेंगे तो आप एक भी काम नहीं कर पाएंगे। हमारा दिमाग एक बार में सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस कर सकता है। अगर आप एक काम पर अच्छे से फोकस करके उसे एक घंटा करें तो आप ज़्यादा काम कर पाएंगे। लेकिन अगर आप ये सोचें कि आप दो काम एक साथ करेंगे तो आप चार घंटे उस काम को समय देने पर भी उस एक घंटे के बराबर काम नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा काम में गलती करने की संभावना तीन गुना बढ़ जाती है। और एक स्टडी में पाया गया है कि अगर आपके काम को दूसरे लोग देख रहे होंगे तो आप वो काम अच्छे से करने की कोशिश करेंगे। इसलिए आप अपने काम के बारे में अपने दोस्तों को बताते रहिए। सफलता हासिल करने के लिए आप अपने बड़े लक्ष्य को छोटे भागों में बांट दीजिए और उन छोटी सफलता को हासिल करने की कोशिश कीजिए। छोटी सफलता को आसानी से हासिल किया जा सकता है और इससे आपका हौसला भी बढ़ेगा। ऑक्सीटोसिन हमें दूसरों से अच्छे रिश्ते बनाने में मदद करता है। किसी नए स्कूल में जाने पर क्या आपको पहले दिन किसी से बात करने में थोड़ी घबराहट सी होती है? ऐसा इसलिए क्योंकि हम दूसरे व्यक्ति के बारे में नहीं जानते हैं और हमारा दिमाग अनजान लोगों के बीच होने पर खतरा महसूस करता है। लेकिन हम जब उनके बारे में अच्छे से जान जाते हैं तब हमारा दिमाग ऑक्सीटोसिन पैदा करता है, जिससे हमें दूसरों पर भरोसा हो जाता है। जब भी हम किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं तो हर मुलाकात पर हमारे दिमाग में उसके लिए एक भावना पैदा होती है। अगर उसकी बातें हमारे लिए यादें बन जाती है और उसके साथ रहने में हमें खुशी मिलती है तो हमारे अंदर ऑक्सीटोसिन बनने लगता है। हम उस व्यक्ति पर भरोसा करने लगते हैं। इसलिए किसी भी रिश्ते को मजबूत बनाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप सामने वाले के साथ हंसे, अच्छी बातें करें और अपनी कुछ यादें बांटें। आप दूसरों की मदद करने के लिए उनका धन्यवाद कीजिए, उनसे अच्छे से बातें कीजिए और हमेशा उनके काम के लिए उन्हें शाबाशी दीजिए। एक अच्छी टीम में आपने देखा होगा कि लोग अक्सर अपने टीम वालों को हाई फाई देते हैं। ऐसा करने से उनके अंदर ऑक्सीटोसिन का बनना बढ़ जाता है और वे एक दूसरे पर भरोसा करके एक अच्छी टीम बना पाते हैं। रिश्ते बनाने एक और अच्छा एक अच्छा तरीका है कि आप सामने वाले की बातों को सुनकर उसे कोई अच्छा रिस्पॉन्स दें। जैसे कि अगर आपके किसी दोस्त ने आपको अपनी किसी सफलता के बारे में बताया तो आप उसकी मेहनत और उसकी कामयाबी के लिए उसे शाबाशी दीजिए। दूसरों के साथ मिलकर हासिल की गई कामयाबी ज़्यादा खुशी देती है।
आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी कि खुशी बांटने से बढ़ती है। ठीक वैसे ही अगर आप दूसरों के साथ मिलकर कोई काम करेंगे तो उसमें आपको मज़ा भी आएगा और सफलता मिलने पर आपको ज़्यादा खुशी भी मिलेगी। ग्रुप में काम करने से कामयाबी मिल, जल्दी मिलती है। अक्सर आपने देखा होगा कि सुबह सुबह जो लोग टहलने जाते हैं वे अकेले नहीं जाते, वे अपने साथ अपने किसी दोस्त को भी लेकर जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अकेले के बजाय किसी के साथ कोई भी काम करने में ज़्यादा मज़ा आता है। अगर आप रोज़ अकेले ही टहलने जाएंगे तो आप जल्दी ही बोर हो जाएंगे। जब भी आप कोई नया काम करने जाएं, आप अपने साथियों की राय और उनसे मदद ज़रूर मांगें। दूसरों की राय से आपको नए आइडियाज़ मिल सकते हैं। ऐसा देखा गया है कि जब हम किसी से मदद मांगते हैं तो वे हम पर ज़्यादा भरोसा करने लगते हैं और इससे भी आप एक अच्छे रिश्ते की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि लोग हमेशा आपकी बात या आपके काम से सहमत हो। उनके काम करने का तरीका अलग हो सकता है, उनके सोचने और समस्या को सुलझाने का तरीका अलग हो सकता है। इसलिए आप उनकी बातों और विचारों की इज्जत करना सीखें। दूसरों की राय लेने से आपको हमेशा अपने काम के बारे में कुछ अच्छी या बुरी बातें पता चल सकती है। आप उसकी मदद से किसी समस्या को सुलझाने का एक अच्छा तरीका ढूंढ सकते हैं। अगर आपको उनका आइडिया पसंद नहीं आता तो आप उस आइडिया को नज़रअंदाज कीजिए, ना कि उस व्यक्ति को। अच्छा खाना खाकर और कसरत कर कर आप अपनी और अपने दिमाग की सेहत सुधार सकते हैं। आपने कसरत से जो होने वाले फ़ायदे के बारे में ज़रूर सुना होगा। आइए देखें कि किस तरह से ये अच्छी सेहत हासिल करने में हमारी मदद करती है। कसरत करने से हमारा दिमाग एक brain derived neurotrophic factor brain derived neurotrophic factor नाम का एक केमिकल बनाता है, जिससे हमारा सेल्स रिपेयर होते हैं, दिमाग को बढ़ने में मदद मिलती है और साइनेप्सिस के बीच का कनेक्शन मजबूत होता है। आप मानसिक कसरत की मदद से भी ये फ़ायदे पा सकते हैं। सुडोकू या क्रॉसवर्ड जैसे खेल हमारे दिमाग के लिए कसरत हैं, जिससे हमारा दिमाग सेहतमंद रहता है। कसरत करने से हमारा दिमाग वो केमिकल पैदा करता है जिससे तनाव और बेचैनी कम होती है। हमारे दिमाग को अच्छे से काम करने के लिए अच्छे खाने की भी ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आप अपने खान पान पर खास ध्यान दीजिए। अपने खाने में सही मात्रा में ग्लूकोज, फैट, प्रोटीन और दूसरे माइक्रो न्यूट्रिएंट लीजिए, जिससे आपका शरीर और आपका दिमाग अच्छे से काम कर सकें। आप पैकेट के खाने से जितना ज़्यादा दूर रहेंगे आपकी सेहत के लिए उतना ही अच्छा होगा। आप फल खाइए, बेर खाने से आपकी याददाश्त अच्छी होगी, सेब खाने से आपका दिमाग तेज़ होगा, चॉकलेट खाने से हार्ट अटैक का खतरा कम होगा और मेवा खाने से आपको अच्छी चीज़ लंबे समय तक याद रहेगी। खाना खा के अलावा पानी भी बहुत ज़रूरी है। हमारे दिमाग का सेवेंटी फाइव परसेंट भाग पानी होता है, पचहत्तर परसेंट भाग पानी होता है। इसलिए आप एक दिन में जितना पानी पी सके उतना पीजिए। तनाव से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा तरीका है सोना और आराम करना। क्या आप हमेशा तनाव में रहते हैं? क्या आप अपने काम पर सही से फोकस नहीं कर पाते? क्या आप किसी आसान काम में भी उलझ जाते हैं और सुलझा नहीं पाते हैं? अगर इन सभी क्वेश्चंस का आंसर हाँ है तो अब आपको नींद की ज़रूरत है। सोने से हमारा दिमाग कार्टिसोल नाम के हार्मोन को बनाना कम कर देता है, जिससे हमें तनाव से राहत मिलती है। आपका दिमाग भी आपके शरीर के जैसा ही है, ये काम करते करते थक जाता है और इसे आराम की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए आप अपनी नींद से समझौता न कराएं।
अच्छी नींद लेने से हम बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं, हमें चीज़ें लंबे समय तक याद रहती हैं और हमारा तनाव कम होता है। नींद के अलावा आराम करना भी बहुत ज़रूरी है। एक रिसर्च में ये बात सामने आई कि अगर आप हफ्ते में एक दिन आराम करें तो आप बाकी के छः दिन अच्छे से काम कर पाएंगे। इसलिए आप कभी भी कभी कभी काम करने से आराम लेकर कुछ किताबें पढ़ लीजिए या घूमने चले जाइए। हमारे सबकॉन्शियस माइंड में समस्या सुलझाने की गजब की ताकत होती है, इसलिए आप अपने दिमाग को ठंडा रखिए जिससे आपका सबकॉन्शियस माइंड काम कर सके। इससे आपको बहुत सारी परेशानियों के हल आसानी से मिल जाएंगे और आपके अंदर नए नए आइडियाज आएंगे। हम अपने दिमाग को इस्तेमाल करना सीख कर अपनी मंजिल हासिल से कर सकते हैं, अपनी सोच पर काबू पा सकते हैं और दूसरों से अच्छे संबंध बना सकते हैं और अपने काम की क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। अपने दिमाग को सेहतमंद रखने के लिए हमें अच्छा खाना खाना चाहिए, पानी पीना चाहिए, कसरत करनी चाहिए। क्या करें? अपने दिमाग को सेहतमंद रखने के लिए हमेशा कुछ सीखते रहिए। जब हम कोई चीज़ नई सीखते हैं तो हमारा दिमाग न्यूरॉन्स के नए कनेक्शन बनाने लगता है, जिससे हमारा दिमाग सेहतमंद रहता है और डिमेंशिया से सुरक्षित रहता है। आप किसी नई चीज़ को सीखने के लिए उसे बार बार प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप कोई नई भाषा सीख रहे हैं तो उसे बार बार लिखिए, पढ़िए, सुनिए और बोलिए। अपने कंप्यूटर पर से पॉपअप्स ऑप्शंस को बंद कर दीजिए। अगर आप कोई ज़रूरी काम कर रहे हैं तो बीच में किसी का मैसेज या कोई दूसरा नोटिफिकेशन आ जाए तो इससे आपका ध्यान काफ़ी हद तक भटक सकता है। इसलिए आप अपने कंप्यूटर पर काम करते वक्त बहुत सारे पॉपअप्स को ऑफ कर दीजिए, जिससे आप अपने काम में अच्छा ध्यान लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको आज का हमारा ये जो बुक समरी कैसा लगा? अगर आपको ये बुक समरी अच्छा लगा तो आप इसको लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और लोगों को शेयर कीजिएगा, ताकि हर ये व्यक्ति तक ये नॉलेज पहुंच सके, जानकारी पहुंच सके। और ये बुक अगर आप परचेज करके डिटेल से पढ़ना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, जहाँ जाकर आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों, इस चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम अगली बार नेक्स्ट समरी लेके आएंगे। धन्यवाद।